तो हेलो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं चावल की आटा से बहुत ही स्वादिष्ट और क्रिस्पी करारा नाश्ता, जो आज से पहले शायद ही आपने कभी खाई होगी। तो एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, आप देख सकते हैं बहुत ही क्रिस्पी बना है। तो हमने एक कटोरी चावल का आटा लिया हुआ है, आप देख सकते हैं इस कटोरी से हमने लिया हुआ है। तो इसका मेजरमेंट हमने किया हुआ है, इसी कटोरी से हम डेढ़ कप पानी डालेंगे। तो आपको दिखा देते हैं। तो चलिए दोस्तों, हमने कढ़ाई में एक चम्मच तेल डाल दिया हुआ है, इसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा चटकने लग जाए उसके बाद अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डाल देंगे, कूट कर लिया हुआ था। और इसमें हम डालेंगे एक टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून डालेंगे चाट मसाला और इसे मिक्स कर लेंगे। तो एक चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे और धनिया की पत्ती डालेंगे और नमक डाल देना। तो देखिए हमने आधे चम्मच नमक डाला हुआ है। तो नमक हम थोड़ा कम ही डालेंगे क्योंकि बाद में हमें काला नमक थोड़ा सा ऐड करेंगे इसलिए। तो चलिए इसमें हम डेढ़ कटोरी पानी डाल देते हैं। तो पानी में बॉईल आ चुका है। थोड़ा थोड़ा करके इसमें आटे को डालेंगे और मिक्स करते जाएँगे। चलिए इसे मिक्स कर लेते हैं। तो हमने मिक्स कर लिया हुआ है, इसे हम ठंडा होने के लिए रख दिए थे, ठंडा हो चुका है। तो चलिए इसमें हम डाल देते हैं अजवाइन और डालेंगे इसमें हम भुना हुआ जीरा पाउडर और आधी छोटी चम्मच काला नमक का पाउडर डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। तो देख सकते हैं बहुत ही आसानी से मिक्स हो जाता है। तो चलिए इसे एक लोई तोड़ लेते हैं बड़ा और इसे बनाना शुरू करते हैं। तो कुछ इस तरीके से रोल करेंगे इसे और हाथ की मदद से कुछ इस तरीके से शेप देंगे। तो देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है, बच्चों को बहुत ही पसंद आता है। तो कुछ इस तरीके से हम कट करेंगे तो यूनिक सा ये डिज़ाइन बन जाता है और हाथ की मदद से थोड़ा थोड़ा फैला देंगे और ट्रायंगल शेप दे देंगे इसे। तो देख सकते हैं। तो बहुत ही ईजिली बन जाता है, बहुत ही झटपट बन जाता है। अगर आप भी सोच रहे हैं कुछ झटपट जल्दी बनाना तो ये ज़रूर ट्राई करके देखें, बहुत ही झटपट बन जाता है। तो चलिए दूस, हम दूसरी पारी बना लेते हैं, दूसरी बार भी। तो चाकू में थोड़ा थोड़ा हम मैदा या आटा डस्ट कर लेंगे ताकि ये चिपके नहीं काटते वक्त। तो हमने सारे बनाकर तैयार कर लिए हुए तो चलिए इसे हम फ्राई कर लेते हैं। तो तेल हमारा गर्म हो चुका है, इसे हम फ्राई कर लेते हैं। तो इसे हम हाई फ्लेम पे भी फ्राई करेंगे। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए इसे हम फ्राई कर लेते हैं अच्छे से, आप देख सकते हैं। तो ये फ्राई हो चुके हैं, इसे हम निकाल लेते हैं। देखिए कितनी खूबसूरत लग रही हैं देखने में। तो देख सकते हैं हमने सारे फ्राई कर लिए हुए हैं। तो चलिए आपको तोड़ के दिखा दे। ये देखिए ऊपर से एकदम से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बनी है। तो चाय के साथ खाएंगे तो बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। तो इंजॉय करिए।